मथुरा के वृंदावन के रहने वाले राजकरण और रूस की यूना की लव मैरिज इस वक्त चर्चा में है। इस जोड़ी की मज़ेदार बात यह है कि पति पढ़ा लिखा नहीं है तो रशियन पत्नी को हिंदी नहीं आती, लेकिन दोनों साथ रहते हैं और प्रेम की भाषा समझते हैं। यूपी की धर्मनगरी वृंदावन करोड़ों लोगों की आस्था का प्रतीक है। इस जगह देश के साथ दुनिया भर से लाखों श्रद्धालु आते हैं। यहाँ आकर श्रद्धालु भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करते हैं। ऐसी ही एक भक्त रूस से वृंदावन आई तो दर्शन करने थी, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि वह यहीं की होकर रह गई। रशियन युवती को वृंदावन एक व्यक्ति से प्यार हो गया। दोनों एक दूसरे को इस कदर पसंद आए कि बात शादी तक पहुँच गई। सात समंदर पार से कृष्ण की भक्ति यूना को वृंदावन खींच लाई। यूपी के मथुरा के इस शहर में उसकी मुलाकात 20 साल से रह रहे राजकरण से हुई। राजकरण वृंदावन में रहकर अपने गुरु की आज्ञा से गायों की सेवा कर रहे हैं। राजकरण के साथ यूना भी गौ सेवा में शामिल हो गई। फिर सेवा करते करते इन दोनों में प्यार हुआ और दोनों ने अप्रैल 2023 में हिंदू रीति रिवाज के साथ दिल्ली में शादी कर ली। अब राजकरण और यूना इस समय दिन में गौ सेवा करते हैं और शाम को वृंदावन के इस्कॉन मंदिर के पास ही लोगों को धार्मिक पुस्तकें बेचकर और चंदन लगाकर अपना पेट पालते हैं। जबकि दोनों की जोड़ी देखकर स्थानीय लोगों के साथ साथ बाहर से आने वाले श्रद्धालु भी अचंभे में पड़ जाते हैं। बता दें कि राजकरण ने किसी भी तरह की कोई शिक्षा प्राप्त नहीं की है और रूस की रहने वाली यूना को हिंदी तक नहीं आती है, लेकिन फिर भी प्यार की भाषा ऐसी है कि दोनों एक दूसरे की हर बात समझ जाते हैं। वृंदावन के रहने वाले राजकरण 35 साल के हैं तो रूस की यूना की उम्र 36 साल है। यूना ने शादी के बाद से पूरी तरह से ही भारतीय संस्कृति को अपना लिया है। वह गले में मंगलसूत्र पहनने के साथ मांग में सिंदूर भी लगाती है। इसके साथ उनके पैरों में पायल भी नजर आती है।